हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Kusum tripathi और मैं आपका अपने चैनल English with Kusum में स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ, how to teach slow learner. आज हम लोग थोड़ा सा इस पे डिस्कस करेंगे। कुछ मैं पॉइंट्स मैंने बनाए हुए हैं और ये मेरे जो मैं लास्ट एट्टीन ईयर से जो पढ़ा रही हूँ, मैंने उस टाइम पीरियड पे ये सारी चीज़ें गेन की, ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की और टीचर्स के भी जो एक्सपीरियंस है वो भी इसमें काउंट है कि किस प्रकार से हम slow learner को पढ़ाएँ और slow learner को पढ़ाने में हमको क्या-क्या प्रॉब्लम आती है और क्या हम slow learner को एकदम से छोड़ दें। सबसे पहली जो बात है वो ये है कि क्या हम slow learner को, क्या slow learner को एकदम से छोड़ दिया जाए? क्या वो सच में कुछ करने लायक नहीं होते? कि ये क्वेश्चन है कि नहीं है? क्या जिसे हम क्लास में slow learner कहते हैं, वीक कहते हैं, वीकर कहते हैं, क्या वो बच्चा वास्तव में रियली वो कुछ नहीं कर सकता? आप सोचिए थोड़ा सा एक मिनट रुक के। नहीं, मैं तो ये मानती हूँ कि बिना बुद्धि के कोई भी पैदा नहीं होता। हर व्यक्ति के पास बुद्धि है। ये पॉसिबल है कि उस बच्चे का जो कंसंट्रेशन है, जो कंसर्न है, वो पढ़ाई पे ना हो के, स्टडी पे ना हो के किसी डिफरेंट फील्ड पे है। लेकिन ये पॉसिबल नहीं है कि अगर हम उस बच्चे के साथ कोशिश करें तो वो बच्चा कुछ नहीं कर पाएगा। ये तो इम्पॉसिबल है, ये वर्ड ही इम्पॉसिबल है। तो सबसे पहले तो हम इस बात को बिल्कुल से नकार देते हैं कि वो बच्चा कुछ नहीं कर सकता, ये बिल्कुल गलत बात है। कुछ पॉइंट्स हैं, हम लोग उसको धीरे-धीरे डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप उसके लिए क्या करिए, मेक देम सिट अहेड। बच्चे को क्लास में आगे बैठाइए। अगर आप उसे आगे नहीं बैठा रहे हैं, बच्चा आगे नहीं बैठ रहा है, तो उसको ऐसी प्लेस पे बैठाइए जहाँ पे वो आपकी रीच में रहे, आपकी पकड़ में रहे। आप जब क्लास में राउंड लेते हैं तो ईजिली उसके पास पहुँच सकें, वो क्या कर रहा है उसको देख लें, उसको समझ लें। क्लियर? ये तो तय है कि उस बच्चे का जो रिस्पॉन्स है क्लास में बाकी बच्चों की तरह नहीं है, वो बाकियों की तरह क्लास वर्क नहीं कर पाता होगा अच्छे से, होमवर्क नहीं कर पाता होगा, या जो लर्निंग आप देते हो उसको मेंटेन नहीं कर पाता होगा। लेकिन क्या इसका मतलब है कि हम उसको क्लास में फूल, डंकी या गधा बुलाएँ, तुम कुछ नहीं कर सकते, बेकार हो, कुछ ना कर पाओगे जीवन में, इस तरह की जो लैंग्वेज है, इस तरह के जो वर्ड्स हैं, हमें उस बच्चे के लिए नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि उस बच्चे के पास जो भी कुछ होता है हमारी इन वर्डिंग्स वो बिल्कुल से ख़त्म हो जाता है। जो उसके पास जो भी कुछ है वो अपना उसका वो ख़त्म हो जाता है। इस तरह के टीचर्स के कमेंट से, उसके फ्रेंड्स के कमेंट से या पेरेंट्स के कमेंट से वो बच्चा एकदम ख़त्म हो जाता है।
फिर है, वो बच्चा जब आप उसको सामने बैठाएँगे, उसको थोड़ा सा अटेंशन देंगे तो ऐसा नहीं है कि कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स नहीं करेगा। तो वो जो थोड़ा बहुत जितना भी रिस्पॉन्स कर रहा है तो आप उसको इनकरेज कीजिए। अगर उसने एक वर्ड मीनिंग सुना दी तो आप क्लैपिंग करवाइए। मैं यहाँ पे अपना एक आपको एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। एक बार मैं एक क्लास में टेंस पढ़ाने गई। तो जब मैंने टेंस पढ़ाना शुरू किया तो मुझे ये समझ में आया कि जो बच्चे हैं वो एवरेज से कम हैं। जो उनकी गेनिंग पावर है वो एवरेज से कम है, ज़्यादातर बच्चों की। तो फिर मैंने सोचा अब मैं क्या करूँ, मुझे पढ़ाना टेंस जैसा टॉपिक है, चूँकि उनके टॉपिक में है, सिलेबस में है तो उसको कंप्लीट भी कराना है। तो मैंने क्या किया कि जो हेल्पिंग वर्ब का चार्ट होता है, प्रेजेंट का, पास्ट का, और प्रेजेंट इंडेफिनिट का, फिर प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस का, पास्ट का, पहले प्रेजेंट का दिया उनको। मैंने उनको लगे और मैंने उस टेंस वाले पार्ट में उनको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया और उनको होमवर्क में देना शुरू किया। टेंस की जो हेल्प, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब जो है मैंने उनको देनी शुरू की। Do does, is am are, has, have और हैज़ बीन, have been, और लगातार मैंने इसको तीन चार दिन दिया। ये एक एडिशनल होमवर्क था जो होमवर्क के जो एक और होमवर्क जाता था उसके साथ जाता था। तो इस तरह से मैंने कंटिन्यू करीबन ट्वेंटी डेज इस बात को कंटिन्यू रखा। पहले प्रेजेंट के पूरे दिए, फिर पास्ट के पूरे दिए, फिर फ्यूचर के पूरे दिए, अलग अलग पहले सेपरेट सेपरेट दिए, फिर उसके बाद एक चार्ट बना के उनको एक साथ देना शुरू किया और लगातार पंद्रह बीस दिन तक देते चले गए। आप विश्वास नहीं मानेंगे, एक दिन मैंने एक लड़के को खड़ा किया जिसको ये मानते हैं, मानते थे कि बहुत ही स्लो है। मैंने जब उससे खड़े होके, मैंने उसको खड़ा करके जब ये पूछा कि मुझे फ्यूचर इंडेफिनिट के हेल्पिंग वर्ब बताओ, उसने आधा मिनट लिया, लेकिन उसने मुझे बता दिया विल शैल. फिर मैंने उससे फ्यूचर कॉन्टीन्यूअस का पूछा तो उसने will be shall भी बता दिया। फिर मैंने परफेक्ट का पूछा, वो भी बता दिया। फिर परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस पूछा, वो भी बता दिया। सिंपल सा। फिर मुझे समझ आया कि इसी, इन्हीं बच्चों को हम ये कह देते हैं कि बच्चा कुछ नहीं कर सकता। आखिर उसने टेंस की हेल्पिंग वर्ब लर्न कर ली, तो क्या वो जब भी कभी ये हेल्पिंग आगे चल के जब वो ये वाले सेंटेंसेस देखेगा, will be वाले सेंटेंसेस देखेगा, do does वाले सेंटेंसेस देखेगा, तो वो आइडेंटिटी नहीं कर पाएगा क्या कि वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का है कि फ्यूचर इंडेफिनिट का? बिल्कुल कर लेगा। यही एफर्ट, मैं इसी एफर्ट की बात कर रही हूँ, यही एफर्ट हमको उन बच्चों के साथ करना है। यही मैथ्स में किया जा सकता है, यही साइंस में, यही एसएसटी में, सारे सब्जेक्ट्स में। फिर आप देखिए, वो बच्चा थोड़ा सा भी रिस्पॉन्स कर, तो वो बच्चा थोड़ा सा भी रिस्पॉन्स करता है तो आप उसके लिए क्लैपिंग कराइए, कभी पेन दे दीजिए, कभी जब बच्चे <coughs> बर्थडे में वो अपनी टॉफ़ीज़ वगैरह क्लास में लेके आते हैं, वो टॉफ़ीज़ देन एंड देयर उनको दे दीजिए। तो कई तरीके, कई रास्ते हैं।
फिर देखिए नेक्स्ट है if possible make them sit with the good good students यदि आपको ऐसी लगती है एक स्ट्रेटजी बनाइए, अगर आपको लगता है कि उनको अच्छे बच्चों के साथ बैठाया जाए तो बैठा दीजिए। लेकिन कई बार उसका नुकसान भी हो जाता है अच्छा बच्चा भी थोड़ा सा पुअर हो जाता है। तो ऐसा भी ना होने पाए, हमको किसी, हमको एवरेज को अच्छा करना है, जो अच्छे वाले को एवरेज नहीं करना है, उसको slow learner में चेंज नहीं करना है। तो ये आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये प्रैक्टिकली आपको सही लगे तो फिर करिए। उसके बाद फिर है डोंट मेक देम अफ्रेड वो बच्चा आपसे डरे बिल्कुल ना, इसका ज़रूर, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप उसको एकदम से कस के डांट दें, कस के चिल्ला दें तो बच्चा एकदम से स्केयर्ड हो जाएगा। ये आप बिल्कुल ना करें, उसको जो भी प्रॉब्लम है, ज़रा सी भी चीज़ नहीं समझ में आ रही, आप उसको बताएँ। हो सकता है आपको लगे कि बताने में कि अरे यार तुमको इतनी छोटी सी चीज़ नहीं बनती, ये गलत बात है। जब उसको नहीं बनती है, जब वो नहीं कर पा रहा है, तभी तो उसको हम slow learner कह रहे हैं। तो हम बात कर रहे थे कि बच्चे को डराइए बिल्कुल मत, बच्चा डरना नहीं चाहिए। नेक्स्ट है, next, no one is slow learner, only their concern is different places. इसका मतलब है कि कोई भी व्यक्ति slow learner नहीं है, केवल उसका जो कंसर्न है वो चेंज है, वो फील्ड ऑफ कंसर्न उसकी चेंज है। वो खेलने में ज़्यादा दिमाग लगाता है, आर्ट एंड क्राफ्ट में ज़्यादा दिमाग लगाता है, कुछ ना कुछ उसका कंसर्न चेंज है, इसलिए वो पढ़ाई में कंसर्न नहीं कर रहा है। फिर नेक्स्ट है, no one in the class must be permitted to laugh over. कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा उस पर हंसे ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे ज़्यादातर क्या करते हैं, अरे ये तो मूर्ख है मैम, ये कर ही नहीं सकता। नहीं, इस तरह की सारी बातों को आप जो है क्लासेस में स्टॉप कीजिए, परमिशन मत दीजिए। फिर है उस बच्चे के पेरेंट्स से बात कीजिए। टीचर और पेरेंट्स मिलके अगर कोशिश करेंगे तो वो बच्चा निश्चित रूप से आगे आएगा। फिर है एक इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, डोंट लूज़ योर पेशेंस. अपने पेशेंस को मत खोइए। अगर आपसे वो बहुत छोटी छोटी चीज़ें भी पूछ रहा है तो आप उसको बताइए, उसकी बातों को ध्यान से सुनिए। वो किसी की शिकायत कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, आप सुनिए, समझने की कोशिश कीजिए कि वो आखिर क्यों कर रहा है, कह क्या रहा है। थोड़ा सा उसको एक्स्ट्रा टाइम, एक्स्ट्रा एफर्ट तो आपको उसके पीछे थोड़ा सा देना ही पड़ेगा। फिर है go with them step by step, आगे धीरे धीरे एक एक कदम उसके साथ आगे चलते चलिए। एकदम से कहीं कुछ भी नहीं मिलता इस दुनिया में, तो ऐसे ही वो बच्चा भी एकदम से प्रोग्रेस नहीं कर सकता। एक एक स्टेप आगे बढ़िए। सबसे इम्पॉर्टेंट इस पूरे टॉपिक का कि आपको उस बच्चे के कॉन्फिडेंस को गेन करवाना है। अगर आपने उस बच्चे के कॉन्फिडेंस को गेन करवा दिया तो इस दुनिया की कोई भी ताकत उसको slow learner नहीं रहने देगी, वो अपने आप को खुद ही आगे ले जाएगा। बस आप इतनी मेहनत कीजिए, इतनी कोशिश कीजिए कि उस बच्चे का जो कॉन्फिडेंस है वो गेन हो जाए। तो ये मेरे जो है टीचिंग एक्सपीरियंस में से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो मुझे लग रहा था बहुत दिन से कि मैं आपके साथ शेयर करूं।
अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और ये टीचर्स के लिए भी यूज़फुल है, बेनिफिशियल है, पेरेंट्स के लिए भी है और साथ ही साथ उन बच्चों के लिए भी है जो आगे चल के टीचर्स बनना चाहते हैं, टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं, ये उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you very much.